शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। आप इंसानी दांतों वाली मछली देखकर यकीनन चौंक जाएंगे। कोंडाली समीपस्थ तरोड़ा के तालाब में इंसान जैसे दांत वाली मछली होने की बात तरोड़ा गांव के लोगों ने बताई। तीन से पाँच किलो तक के वजन की इस मछली का जबड़ा बिल्कुल इंसानों की तरह है। बताया जाता है कि इस मछली के दांत इंसान की तरह चपटे हैं। इस तरह की दांत वाली मछली यहाँ के तालाबों में पहली बार देखने मिली है। यह तरोड़ा गांव के पूर्व ग्राम पंचायत सदस्य शंकर सोलंकी तथा गांववासियों ने बताया। तरोड़ा ग्रामीण के इस इंसानी मछली को देखकर लोग हैरान हैं। देखने में तो यह मछली कैटफिश की तरह लगती है। इसके शरीर पर काली सफेद धारियां है। यह किसी प्रजाति की है, इसके बारे में काटोल तहसील के पूर्व पशु संवर्धन अधिकारी डॉक्टर अनिल ठाकरे से पूछने पर बताया कि कुछ मछलियों के प्रजातियों में इंसानों की तरह दांत होते हैं। कुछ मछलियों की मसूड़े बहुत ही मजबूत होते हैं। यह मछली बांग्लादेश में पाई जाती है। यह मछली रूपचंद के नाम से भी जानी जाती है। बता दें कि मछली वास्तविकता दांतों और ओठों के साथ इंसान के जैसी कई विशेषताएं हो सकती है। इस मछली को सामान्य बोली भाषा में पाकू तथा मराठी ग्रामीण में अंचल रूप में रूपचंदा के नाम से जानी जाती है। यह मछली दक्षिण पूर्व एशिया तथा बांग्लादेश में पाई जाती है। इसका बीज पश्चिम बंगाल के मार्ग से अपने देश में आने की जानकारी डॉक्टर ठाकरे इन्होंने दी है। इसके ओठ और दांत इंसानों जैसे होते हैं। इन मछलियों के जबड़े काफी मजबूत होते हैं। यह एक ऐसी मछली है कि इस मछली के दांत कुछ इंसानों और शार्क की तरह जैसे होते हैं। यह हड्डियां तक का चूरमा बनाने का दम रखती है। यह हड्डियों तक का चूरमा बनाने में दम रखती है। हालांकि यह मछली अपने आकार व अपने खतरनाक तरीकों से लोगों के आकर्षण का केंद्र भी है। इस मछली को देखकर आप बेहद हैरान होंगे, क्योंकि इस मछली के पास इंसानी ओठ और दांत है। यह मछली ग्रामीण अंचल में चर्चा का विषय बनी हुई है।